प्यारे बच्चों जय हिंद। अर्थशास्त्र गुरुजी की कक्षा में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है aggregate supply and behaviour of aggregate supply. तो आज हम समझेंगे कुल पूर्ति क्या है और साथ में समझेंगे कुल पूर्ति का व्यवहार और समझेंगे कुल पूर्ति और कीमत स्तर में परंपरावादी दृष्टिकोण तथा केंद्रीय दृष्टिकोण। चलिए शुभारंभ करते हैं। कुल पूर्ति, कुल पूर्ति का व्यवहार या पूर्ति फलन, ये हमारे +2 Macroeconomics में बच्चों पांचवा चैप्टर पढ़ रहे हैं हम और ये तीसरा टॉपिक है 5.3। बच्चों कल हमने 28वीं वीडियो में समझा था एग्रीगेट डिमांड के बारे में, आज हम समझ रहे हैं Aggregate Supply के बारे में। What is aggregate supply? Aggregate supply refers to the monetary value of the total goods and services produced during the period of 1 year in an economy. अर्थात एक अर्थव्यवस्था में एक लेखा वर्ष के अंदर वस्तु और सेवाओं का जो उत्पादन किया है उसका मौद्रिक मूल्य कुल पूर्ति है। इसमें बच्चों हम समझते हैं ये कुल पूर्ति जो है वो राष्ट्रीय उत्पादन में भी इसको कहते हैं या इसको राष्ट्रीय आय भी, नेशनल प्रोडक्ट भी इसको हम कहते हैं। कुल पूर्ति का अध्ययन करते समय हमें बच्चों पता है कि उत्पादन की जो कुल लागत होती है वो होती है उत्पादन के साधन को किए गए भुगतान के बराबर। उत्पादन की लागत को जो हम भुगतान करते हैं मजदूरी, लगान और ब्याज के रूप में, और ये किसके बराबर होती है? राष्ट्रीय लेखांकन विधि के ज्ञान से हमें पता चलता है कि ये होता है वैल्यू एडेड कॉन्सेप्ट के बराबर, अर्थात मूल्य वृद्धि की धारणा के बराबर। तो उद्यमी बच्चों उत्पादन तब तक इसमें करता है तब तक वो पूर्ति बढ़ाता रहेगा जब तक उसकी कुल लागत कुल उत्पादन से कम है या कुल उत्पादन उसका अधिक हो रहा है। यदि हम बच्चों इस तरह से पढ़ें कि if aggregate supply is equal to value added that will be equal to income generated, अर्थात यदि हमने ये समझा है कि कुल पूर्ति मूल्य वृद्धि के बराबर होती है और ये मूल्य वृद्धि सृजित आय के बराबर होती है। इस तरह से बच्चों सृजित आय हमारी मूल्य वृद्धि के बराबर हुई, मूल्य वृद्धि कुल पूर्ति के बराबर हुई। इस तरह से हमें सृजित आय प्राप्त होती है। और बच्चों हमने आय के बारे में समझा है कि आय या तो उपभोग कर ली जाती है या सेव कर ली जाती है। तो इनकम या तो हम कंज्यूम कर लेते हैं उसको या हम सेव कर लेते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, aggregate supply will be equal to consumption plus saving, अर्थात A S equal to C plus S, अर्थात कुल पूर्ति बराबर है उपभोग प्लस बचत, या हम इसको कह सकते हैं कुल पूर्ति बराबर है उपभोग प्लस बचत, जो हमारा ये फॉर्मूला बन जाता है। यदि बच्चों अब हम इसकी परिभाषा बना लें तो क्या है, aggregate supply refers to the flow of goods and services in an economy और वैल्यू एडेड और income generate in an in an accounting year. अर्थात बच्चों कुल पूर्ति का अभिप्राय क्या हुआ, एक अर्थव्यवस्था में जो वस्तु और सेवाओं का एक वर्ष में जो प्रवाह है या वो मूल्य वृद्धि के बराबर है या या उसको हम इनकम जनरेटेड या सृजित आय भी कहते हैं। तो ये था हमारा कुल पूर्ति क्या है। अब हम समझते हैं इसका व्यवहार, Behaviour Of Aggregate Supply और Aggregate Supply फंक्शन, कुल पूर्ति का व्यवहार अथवा पूर्ति फलन। यदि अर्थव्यवस्था के स्तर पर हम कुल पूर्ति बढ़ाना चाहते हैं तो बच्चों हमारे पास इसमें दो ही तरीके आते हैं। Flow of goods and services in an economy can be increase by two factor. तो दो तरह से हम बढ़ा सकते हैं। कैसे? पहला तो इसमें आ जाता है मुख्य हमारा Additional utilization of existing resources, उपलब्ध संसाधनों का अतिरिक्त उपयोग करके। और दूसरा तरीका हमारे पास आ जाता है टेक्नोलॉजिकल इम्प्रूवमेंट या तकनीकी सुधार। तो दो ही माध्यम है जिससे हम अर्थव्यवस्था में कुल पूर्ति बढ़ा सकते हैं। जैसे हमने बच्चों उत्पादन के सिद्धांत में पढ़ा ही था कि अल्पकालीन धारणा में तकनीक हमारी स्थिर रहती है, तो तकनीक में सुधार की वजह से हम उत्पादन नहीं बढ़ा सकते हैं। तो हमारे पास बच जाती है फिर पहली ऑप्शन, वो क्या है, उपलब्ध संसाधनों का अतिरिक्त उपयोग करके additional utilization of existing resources. इसमें हमारे काम आती है केन्सियन विचारधारा। केन्स के अनुसार क्या है, Keynesian theory of income and employment is a short period analysis. बच्चों जो केन्स का आय और रोजगार का सिद्धांत है वो अल्पकालीन विश्लेषण है। हमने इसमें समझा ही था कि अल्पकाल में तकनीक हमारी स्थिर रहती है, तकनीक में कोई परिवर्तन नहीं होता है। अब जब तकनीक में कोई परिवर्तन नहीं होता है तो उत्पादन बढ़ाने के लिए हमारे पास संसाधन बढ़ाए जाते हैं। संसाधन में भी अल्पकाल है तो पूंजीगत मात्रा नहीं बढ़ सकती है, तो बढ़ने का तो हमारे पास साधन रह गया सिर्फ श्रम। अर्थात उत्पादन बढ़ाने के लिए हम श्रमिकों की संख्या इसमें बढ़ाएंगे तो उत्पादन बढ़ेगा। जब हम श्रमिकों की संख्या बढ़ाएंगे, कब तक बढ़ाते चले जाएंगे, जब तक कि पूर्ण रोजगार का स्तर नहीं आ जाता तब तक हम श्रम बढ़ाएंगे तो कुल उत्पादन हमारा बढ़ता चला जाएगा। इसका अर्थ ये हुआ कि श्रमिकों की संख्या में जितनी जिस अनुपात में वृद्धि करेंगे उसी अनुपात में हमारे रोजगार और आय भी बढ़ने वाले हैं सेम प्रोपोर्शन में। अर्थात कुल पूर्ति में वृद्धि आय और रोजगार में वृद्धि के समान ही होगी। अब इसको समझते हैं बच्चों कुल पूर्ति तालिका और कुल पूर्ति वक्र से। बच्चों हमने इसके दो कॉलम बना रहे हैं। हमने जैसे अभी यहाँ समझा कि दोनों में प्रत्यक्ष और आनुपातिक संबंध होता है, रोजगार के बढ़ने और उत्पादन के बढ़ने में क्योंकि प्रत्यक्ष और आनुपातिक संबंध होता है तो जिस दर से हम रोजगार बढ़ाएंगे उसी दर से हमारा उत्पादन बढ़ने वाला है। इसमें पहले कॉलम में हमने ले लिया लेवल ऑफ एम्प्लॉयमेंट जो कि हमारे हैं वर्कर, और दूसरे कॉलम में हम ले रहे हैं Aggregate Supply जो होगी हमारी flow of goods and services, और किसके बराबर होगी वो flow of flow of income, और किसके बराबर होगी वो कंजम्पशन प्लस सेविंग। तो ये हमारे चारों बराबर हैं। अब हम रोजगार को एक निश्चित अनुपात में बढ़ा देते हैं जीरो पर, क्योंकि दोनों में आनुपातिक संबंध है। जब हमारा रोजगार का स्तर जीरो होगा तो Aggregate Supply ये भी जीरो होगी। जब हमने रोजगार का स्तर दस कर दिया तो, तो हमारी कुल पूर्ति भी उसी अनुपात में बढ़ी। जब हम इसको बीस कर देंगे तो ये भी उसी अनुपात में बढ़ेगी। तीस करने पर ये तीस हो जाएगी, चालीस पर ये चालीस, पचास पर हमारी ये कुल पूर्ति बढ़कर पचास हो जाएगी, और साठ करने पर इसकी कुल पूर्ति बढ़कर साठ हो जाएगी। अर्थात दोनों में प्रत्यक्ष और आनुपातिक संबंध है। जिस अनुपात में हमारे रोजगार बढ़ रहा है उसी अनुपात में हमारी कुल पूर्ति बढ़ रही है। तो अब इसको समझते हैं डायग्राम से। हम एक्स एक्सिस पर लेते हैं रोजगार का स्तर, जैसे हमने दस, बीस, तीस, और वाई एक्सिस पर हमने ले ली Aggregate Supply कुल पूर्ति। बच्चों शून्य पर ये शून्य है, दस पर दस, बीस पर बीस, तो इस तरह से दस पर ये दस है, बीस पर ये बीस होगा, तीस पर ये तीस होगा, चालीस पर हमारा रोजगार का स्तर चालीस, पचास पर पचास और साठ पर हमारा ये साठ होगा। अर्थात जब हम इसको मिला देते हैं बिंदुओं को तो हमारे पास ये Aggregate Supply कर्व जो अपवर्ड स्लोपिंग है और ये 45 डिग्री कोण में ऊपर बढ़ता है क्योंकि दोनों में प्रत्यक्ष और अनुपातिक संबंध है। तो ये था हमारा कुल पूर्ति तालिका और कुल पूर्ति वक्र। अब समझते हैं इसमें केन्सियन विचारधारा थोड़ी अलग है। एक्स एक्सिस पर हमने ले लिया एम्प्लॉयमेंट का स्तर और वाई एक्सिस पर हम ले लें Aggregate Supply. केन्स के अनुसार अर्थव्यवस्था में पूर्ण रोजगार की सामान्य स्थिति नहीं है, इसलिए क्या है, बेरोजगारी होती है। तो जिस अनुपात में प्रारंभ में आप रोजगार बढ़ाओगे उसी अनुपात में उत्पादन भी बढ़ेगा। केन्स के अनुसार ओ से एल तक जो है उसी अनुपात में कुल पूर्ति बढ़ेगी जिस अनुपात में रोजगार बढ़ रहे हैं। लेकिन बिंदु एल पर कुल पूर्ति जो है वो बेलोचदार हो जाएगी। Aggregate Supply कर्व ये हमारा पैरेलल टू वाई एक्सिस हो जाता है। क्यों? अब इसके बाद ये हमारा पूर्ण रोजगार स्तर आ जाता है, ये हमारा है फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम। जब ये आ जाता है क्या है ओ एल क्या है हमारा, ये हमारा होता है फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम का स्तर। उसके बाद केन्स के अनुसार भी रोजगार और नहीं बढ़ सकता क्योंकि ओ एल हमारा फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम आ गया, सबको रोजगार यहाँ पे मिल गया। अब इसके बाद ये बेलोचदार हो जाएगा कुल पूर्ति वक्र। इसके बाद हम समझते हैं Aggregate Supply in relation to Price Level, अर्थात कुल पूर्ति कीमत स्तर के संदर्भ में। बच्चों हमने कल समझा था कुल मांग का कीमत स्तर से सीधा संबंध होता है, उसी प्रकार कुल पूर्ति का भी सीधा संबंध हमारा कीमत स्तर से होता है। तो इससे संबंधित हमारे पास दो विचारधाराएं आती हैं, एक आती है हमारे पास परंपरावादी विचारधारा क्लासिकल फ्रेमवर्क और दूसरी हम समझते हैं केन्सियन फ्रेमवर्क, केन्सियन विचारधारा। तो पहले हम समझते हैं क्लासिकल फ्रेमवर्क, परंपरावादी दृष्टिकोण। परंपरावादी दृष्टिकोण के अनुसार क्या है, According to the classical framework, full employment is a general feature of a free economy. अर्थात बच्चों परंपरावादी दृष्टिकोण के अनुसार एक अर्थव्यवस्था में पूर्ण रोजगार जो है वो सामान्य स्थिति है। उनके अनुसार पूर्ण रोजगार में ही अर्थव्यवस्था रहती है। अर्थात सामान्य दृष्टिकोण के अनुसार पूर्ण रोजगार एक मुक्त अर्थव्यवस्था का सामान्य फीचर है, सामान्य विशेषता है। वो अर्थव्यवस्था पूर्ण रोजगार में हमेशा रहेगी। इसलिए क्या है, पूर्ण रोजगार अर्थव्यवस्था में जब होगा तो कुल पूर्ति नहीं बढ़ेगी, वो स्थिर रहेगी। क्योंकि रोजगार बढ़ेगा नहीं तो कुल पूर्ति बढ़ेगी नहीं, चाहे कीमत का स्तर जो भी हो एट ऑल Price Level, क्योंकि कुल पूर्ति नहीं बढ़ने वाली है कीमत का जो मर्जी लेवल हो। इसको समझते हैं डायग्राम के माध्यम से। ओ एक्सिस, ओ एक्स एक्सिस पर हम ले लेते हैं एम्प्लॉयमेंट और वाई एक्सिस पर हम ले लिया Price Level. क्योंकि बच्चों हम समझ रहे हैं कि ओ एल पूर्ण रोजगार स्तर है तो इस स्तर पर कुल पूर्ति जो है वो बेरोजगार रहने वाली है। Aggregate Supply वो हमारी परफेक्टली इनइलास्टिक है। क्यों इनइलास्टिक है? क्योंकि बच्चों फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल आ गया तो इसलिए पूर्णतः बेलोचदार है, कुल पूर्ति नहीं बढ़ेगी क्योंकि ओ एल क्या है यहाँ पे फुल एम्प्लॉयमेंट हमारा लेवल है। तो, तो इस ओ एल बिंदु से आगे पूर्ति नहीं बढ़ सकती है। Price Level चाहे जो मर्जी P one, P two, P three जो मर्जी हो, कुल पूर्ति नहीं बढ़ेगी। ये था हमारा परंपरावादी दृष्टिकोण। अब हम समझते हैं केन्सियन दृष्टिकोण, वो थोड़ा इससे अलग है। केन्सियन दृष्टिकोण के अनुसार हमने समझा था बच्चों के मुक्त बाजार अर्थव्यवस्था की पूर्ण रोजगार सामान्य स्थिति नहीं है। केन्स क्या कहते हैं, full employment is not a general feature of an economy, कि वो सामान्य स्थिति नहीं है, अर्थव्यवस्था में बेरोजगारी की संभावना है और वो बनी रहती है। Unemployment is a possibility.
ये उन्होंने कब अनुभव किया था? 1930 की जो महामंदी हुई उस समय उन्होंने इस चीज़ का अनुभव किया था कि बेरोजगारी अर्थव्यवस्था में रहती है। तो हम समझते हैं जब हम रोजगार बढ़ाते हैं, श्रमिकों की संख्या को बढ़ाते हैं तो उत्पादन हमारा बढ़ता है, तो कुल पूर्ति भी बढ़ती है और हमारा कीमत स्तर स्थिर रहता है। क्यों स्थिर रहता है? क्यों? क्योंकि रोजगार बढ़ने से कुल पूर्ति भी बढ़ रही है, तो कीमत स्तर हमारा स्थिर रहेगा जब तक कि हमारी पूर्ण रोजगार की सिचुएशन नहीं आ जाती है। तो पूर्ण रोजगार की सिचुएशन आने के बाद ही कीमत में वृद्धि होगी, फिर पूर्ति नहीं बढ़ेगी। ये हमारा केन्सियन दृष्टिकोण है। तो इसको हम अगर हम डायग्राम के हिसाब से देखें, केन्स के अनुसार ओएल तक जो है वो कीमत हमारी स्थिर रहेगी। उसके बाद जब हमारा पूर्ण रोजगार स्तर ओएल आ गया, उसके बाद हमारी पूर्ति जो है वो Aggregate Supply वो बेलोचदार हो जाती है। इस ओएल बिंदु के बाद ओपी प्राइस पर ओएल तक ये कीमत हमारी स्थिर है, तब तक हमारा क्या है उत्पादन बढ़ता चला जाएगा। हाँ, उसके बाद ये कुल पूर्ति जो है वो हमारी बेलोचदार हो जाएगी, क्योंकि हमारा ये फुल एम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉयमेंट लेवल हमारा ओएल पे आ जाता है। तो बच्चों दोनों का बेसिक अंतर यही है कि पूर्ण रोजगार इसकी सामान्य स्थिति नहीं है, जबकि पूर्व परंपरावादी कहते हैं कि ये सामान्य स्थिति है। तो आज की कक्षा में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।